तो नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप सब? उम्मीद करता हूँ अच्छे होंगे। Technical Bhopal की एक और न्यू फ्रेश वीडियो में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूँ मैं मनीष शर्मा। दोस्तों आज की जो वीडियो है वो होने वाली है महिंद्रा की दो न्यू एसयूवीज के बारे में, जो कि जल्दी ही मार्केट में आपको देखने को मिलने वाली है। तो वीडियो को करते हैं जल्दी से स्टार्ट। दोस्तों महिंद्रा ला रही है दो शानदार एसयूवीज। जी हाँ, महिंद्रा एंड महिंद्रा अपनी जो सेगमेंट की गाड़ियाँ होती हैं उसमें हर जगह प्रीमियमनेस भर के रखती है एंड प्रीमियमनेस हर गाड़ी में जो है बेशुमार होती है। वहीं पर B S six compliant engine के साथ हर कंपनी जो है मार्केट के अंदर अपनी नई गाड़ियों को लॉन्च कर रही है और ज़्यादा एडिशनल फीचर्स के साथ। वहीं पर महिंद्रा भी पीछे नहीं है। महिंद्रा इस साल 2020 में दो नई गाड़ियां लेके आने वाली है जो कि एसयूवी सेगमेंट में होने वाली है। यहाँ पर मैं बात करूँ महिंद्रा एंड महिंद्रा कंपनी की, तो आप दो गाड़ियों का बहुत ज़्यादा बेसब्री से इंतज़ार कर रहे थे, Mahindra Xuv500 and वहीं पर न्यू जनरेशन Mahindra Scorpio. तो इन दोनों गाड़ियों के बारे में मैं आपको थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन देना चाहूँगा कि ये गाड़ियाँ 2021 में ही लॉन्च होंगी। वहीं पर 2020 में जो लॉन्च होने वाली है वो है न्यू जनरेशन थार, जिसका आप बहुत ही टाइम से इंतज़ार कर रहे थे एंड इसका कोई अपडेटेड वेरियंट नहीं आ रहा था, अपडेटेड वर्जन नहीं आ रहा था। वहीं पर बी एस सिक्स इंजन के साथ इस गाड़ी के अंदर आपको बहुत ही बढ़िया प्रीमियम फीचर्स देखने को मिलेंगे न्यू जनरेशन थार में। वहीं पर दूसरी गाड़ी भी जो है लॉन्च हो सकती है इसी साल में, जो कि अक्टूबर में लॉन्च होने की एक हम अनुमान लगा सकते हैं, जो कि ये X U V three double O sports variant. आप सभी का इंतज़ार हो रहा था कि न्यू जनरेशन Scorpio आएगी, Scorpio का कुछ नया मॉडल आएगा, नया वेरिएंट आएगा, तो आपको थोड़ा सा उसके लिए वेट करना पड़ेगा 2021 के लिए। बट यहाँ पर कुछ Mahindra and Mahindra company surprise भी दे सकती है कि उसको बहुत ही जल्दी लॉन्च कर दे Scorpio को, क्योंकि आप सबका प्यार सबसे ज़्यादा Scorpio के लिए ही जागता है। तो वो बात अलग होती है कि कभी भी महिंद्रा एंड महिंद्रा लॉन्च कर सकती है। यहाँ पर अगर अपन बात करें न्यू जनरेशन थार की, तो यहाँ पर आपको बहुत ही टाइम से इंतज़ार कर रहे थे आप न्यू जनरेशन थार का, तो यहाँ पर ये अक्टूबर में लॉन्च हो सकती है। वहीं पर पुराने मॉडल में इसके मुकाबले लुक में, केबिन स्पेस में, एक्सटीरियर इंटीरियर वाइज आपकी पूरी तरीके से बहुत ही बढ़िया जो है गाड़ी के अंदर चेंज करे गए हैं एंड ओवरऑल जो डिज़ाइन उभर के आती है वो बहुत ही बेहतरीन लगती है। यहाँ पर इसके स्पाई शॉट्स बहुत ज़्यादा लीक हो रहे हैं एंड ये गाड़ी जो है स्पाई शॉट्स के ज़रिए ही हम सब बता सकते हैं कि कितनी बेहतरीन होने वाली है। तो जब ये मार्केट में लॉन्च होगी तो बहुत ही बढ़िया जो है इस गाड़ी का रिस्पॉन्स आने वाला है। यहाँ पर न्यू जनरेशन थार में आपको एक इंजन का ऑप्शन बता दूं तो मैं आपको 2 लीटर का टर्बोचार्ज पेट्रोल इंजन मिलता है, जो कि आपका 190 bhp का पावर प्रोड्यूस करता है, 380 Nm का टॉर्क, पीक टॉर्क उसका जो है रहने वाला है। वहीं पर डीजल इंजन जो है आपको 2.2 लीटर का एम हॉक डीजल इंजन देखने को मिलेगा। वहीं पर डीजल इंजन प्रोड्यूस करेगा 140 bhp का पावर। वहीं पर इसका जो टॉर्क रहेगा वो रहेगा 350 न्यूटन मीटर का पीक टॉर्क, जो कि इस गाड़ी के अंदर आपको ओवरऑल इंजन के मामले में कहीं से भी आपको खामी नहीं बता सकते हो आप, क्योंकि गाड़ी का इंजन बहुत ही बेहतरीन होने वाला है and B S six compliant engine रहेगा, तो गाड़ी के अंदर आपको जो परफॉर्मेंस मिलेगी एंड जो आपका बाहर का एनवायरनमेंट सेफ रहेगा वो बहुत ही बड़ी बात होती है। वहीं पर इसमें आपको कुछ फीचर्स मैं आपको बता देता हूँ, जो कि आपको प्राइजेज वाइज, फीचर्स वाइज जो है आपको थोड़ा बहुत प्राइस में भी अंतर देखने को मिल सकता है। यहाँ पर आपको मिलेगा रिमूवेबल रूफ पैनल, Optional factory fitted hard top, LED DRLs, touch screen infotainment system, multi information display, climate control, cruise control, rear disc brake. वहीं पर इसमें जो है फॉरवर्ड फेसिंग सीट्स भी जो है अवेलेबल करवा दिए, क्योंकि आफ्टर मार्केट में बहुत सारे कस्टमर्स डिमांडिंग में यही करते थे कि थार के अंदर हमको फॉरवर्ड फेसिंग सीट्स ही लगवानी है, हमें बैक साइड से वो सीटिंग, वो लंबी लंबी सीटें बिल्कुल भी पसंद नहीं है। तो उन्होंने ये चीज़ भी जो है कंपनी के अंदर ही जो है चीज़ों को करके देने स्टार्ट कर दिया है। वहीं पर महिंद्रा इस साल लॉन्च करेगी अपनी दूसरी गाड़ी जो कि है X U V three double O sports variant. फरवरी में इसको ऑटो एक्सपो में बताया गया था इसके बारे में कि three double O X U V sports variant आने वाला है, लेकिन इस साल जो है मार्केट में आखिरी में इसको जो है लाने की उम्मीद रहेगी। हालांकि कंपनी जो है ये बोल रही है कि ऑफिशियली इसकी कोई लॉन्चिंग का टाइमलाइन कभी भी मतलब इस कंपनी बताती नहीं है, बट कंपनी ने बताया कि X U V three double O sporty वाले लुक के साथ और पावरफुल वर्जन के साथ आ सकती है। वहीं पर इसके अंदर भी आपको 1.2 लीटर का टर्बो पेट्रोल इंजन देखने को मिल सकता है। वहीं पर 130 bhp का पावर जो कि इंजन प्रोड्यूस करेगा। स्टैंडर्ड पेट्रोल मॉडल के मुकाबले इसका जो पावर रहेगा वो 20 bhp ज़्यादा रहेगा, मतलब कि आपको जो पुराने वेरिएंट्स मिलते थे उससे ज़्यादा। इसी के साथ दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो में बहुत ज़्यादा अच्छी इन्फॉर्मेशन मिली होगी मेरी तरफ से। वीडियो में आपको मज़ा आया होगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करके जरूर से जाना एंड मुझे INSTAGRAM पे ज़रूर से फॉलो कर लेना। Technical Bhopal official user name आपको नजर आ रहा होगा एंड लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। एंड गाइस इसी के साथ दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care, bye bye.